ओ भाद्रम करने भिही सुड़ूयाम देवाह भाद्रम पसे माक्ष भिर्य जात्राह स्थिरे रंगे सुष्टुवा गुम् सस्तानो बिर्ध यासे मदे बहीतं यदायुह। सस्तिना इंद्रो ब्रिधस्रवाह। सस्तिना पूखा विष्ववेदाह। सस्तिनस्तारक्चो अरिष्टनेमिह। सस्तिनो ब्रिहस्पतिर्दधात। ओम शांतिहि शांतिहि शांतिहित। संकरम संकराचार्यं केशवं बादरायडं। सुत्रभाष्य कृतव बंदे भगबंतव पुनह पुनह। इश्वरो गुरुरात्मेंति मूर्ति भेदा विभागिने। व्योमबद व्याप्त देहाय दक्षिणा मूर्त ये नमहां। ओम शांतिहि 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 शांतिहि। इसको एक तरफ कर दो तार को बीच में कर देजिए। हाँ ऐसे करो। क्या हुआ। कर दो। क्या हुआ। क्या हुआ। कि शाष्टा मंत्र हो गया। कि शाष्टा मंत्र हो गया। सब्त में चलेगा। ये तच्च ज्ञान रहितम कर्म ये तावत फलम वविद्याका मकार्यम अतो ओसारम दुख मुलम इती निंदते। क्या हुआ। क्या हुआ। ये जो कर्म है ज्ञान रहितम ज्ञान से यहां पर उपासना लेनी है। उपासना नहीं करता है क्यबल कर्म करता है जागादी कर्म कडता है। इसमें ना तो उनका फल कैसा है एतावत फलम एतावत फलम यस्य तद एतावत फलम उसका फल जो इतना ही है सर्ग की प्राप्ति बैस केबल करम करेगा तो सर्गत हो जाएगा आगे उसके लिए अलव नहीं है ब्रहम लुप तो कि ब्रहुब लोग के लिए एंट्री नहीं होनका सर्गत अट्री है उनका सर्ग का भूग भग ने मर्थलोग मिशंति वेख में पून्य का श्विण हो जाएगा तो सर्ग अशे लटेगा उग। पुन्य समाप्त हो गया ना सर्ग भुगने का फिर यहां कमाने के लिए फिर आएगा पुन्य कमाने के लिए तो अभिद्या काम काम का अभिद्या है काम है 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 और उससे फिर कर्म होता है अभिद्या से कामना होती कामना से फिर कर्म होता है कर्म से बैसफल अनित्य होता है सर्ग की प्राप्ति और तो इसे लिए क्या हुआ और तो असारम इले इसमें कोई सारी नहीं है कहां सुक है सुक है नहीं सर्ग में भी दुख ही है इले का दुख्ख मूलं, दुख्ख है मूले, दुख्ख मूलं, संज में कि नहीं? तो दुख्ख का मूल लेलो, दुख्ष्य मूलं इती दुख्ख मूलं, दुख्ख का कारण है, ये संसार दुख्ख का कारण है, संसार से दुख्ख प्रप्त होता है, कर परमात्म से मुक्ष क्यों होता है इसलिए की आले लेक स्कुल्ट करम अबद्धते जंत्र का गया कर्म से क्या होता है हु दुख्खा होता है MA संसार के प्राप्ति होते हैं दुख considered कि ए ती इसले निंदते इसले निंदा हो रहे है किसके निंदा हो रिए कारमक के निन्दा हो रहे है पुंगी कि लेकिन आठने कि बोलो जो एतच्या बोला है मतलब इतच्या मतलब स्वार को खल ना नी एतच्या कहने से कर्मा लेलो एतच्या कर्मा एतच्या कर्मा एतच्या कर्मा के साथ करो तो यह जो है एतावत पलम क्या होका कर्मा ही है एतावत पलम बोवरी समाज किया ना कि कहने का मतलब अगर उपाशना रहिट कर्म होगा तो वो स्वर्ग प्राप्ति कराएगा ना कि एतावत फलम कहने से इतना ही फल वाला है इतावाद फलम जिस्या उस कर्म के एतावाद इतना ही फल वाला है जोच मैं के न है कर्म का फल कितना है बोल इतना ही फल है कर्म का इतना बोल रहा एक सरग ही बैस होगे के नहीं रोडते सरगा जायें के तो दुख अब दुखिए और दुखिए przच कहा है कि सरग में भी शुक नहीं है दुख ऑधी है ठीक है उतना है यह लोह का पींज रहा है हॉसोने का पींज रहा है बैस इतना ही तो राइए पिंजरा ही है, मर्त लोग हो गया लोह का पिंजरा, अशर्ग हो गया, सोने का पिंजरा, अब ब्रामो लोग कों सा है, हीरे का पिंजरा, और के है, बैस इतना ही और के है, पिंजरा तो पिंजरा ही है, उसमें कहा है, ब्रामो लोग ही बैस और उपर का है, ब्रामो लोग ही है, होगे चलो इती इस अई प्राय से कर्म करने वाले की निंदा हो रही है है में लो कर्म की निंदा हो रही है सब्सक्राइब की नहीं है चलो अब जो है मूल में चला यह मंत्र देखो प्लवा हेते अद्रढा जग्य रूपा अष्टा दसक्त मवरं येशु कर्मा एत च्रयो एभिनांदंति मूढा जरा मृत्युम्ते पुनरेवाप यंती पुनरेवाप यंती ये मदलब क्योंकी ये मतलब क्योंकी क्योंकी एते प्लवा ये प्लवा है प्लवा है बिनासी है और क्या है वो कैसे होते हैं बिनासी प्लवा बिनासी ना इतरत देखो लिखा ना बास्ते में ये बिनासी है बिनासी है बिनासी कौन बिनासी है ये जग्यां रूपी है रहा है यह जग्यों रूपी जो है नोका समझ रहे हो जग्यों के द्वारा हम जो है वो पार हो जाएंगे मोक्षा को प्राप्त कर लेंगे संसार से पार हो जाएंगे समझ रहे हो ना लेगन यह जग्यों रूपी जो नोका है वो कैसा है inental स्थिर नहीं है इलंे और और हर क्या है सद्धिर में अज़ते हां इते हं डिरह का मतला है अज़ते होता है अ दिरह का मतला अस्थिर होता है स्थिर होता है क्या हिल्दा डूलता रहेगा ना सर्गो भी कहां स्थीर हो देवतालोग स्थीर नहीं होते हो देवतालोग बहुत चंचल होते है क्या हाँ देवतालोग बहुत चंचल होते हैं स्थीर नहीं हो द्रड़ा नहीं हो सकते तुम्हारा बेरागा तो टिक सकते है बताओं का बैरागर टिकता नहीं हो अरे एक के पिछे एक भोग होता रहेगा तो कहां वस्तिर होगा वह यह भी वह प्रह होगा ना क्या इसा मैं अरे एक भोग के पिछे दूसरा भोग आता रहेगा होता है कि नहीं होता है अरे ऐसे कहीं कहीं होता है ना खातिरदारी करते है ना अतितिस्यवा करते है एक खाने के बाद दोस मिन के बाद यह खाओ समझे वह इसके बाद यह खाओ समझे खिलाते ही रहेंगे तो कहां से बूतिस्तिर होगे बताओ नहीं हो सकते ना यह आच्छा और अश्टा दसक तो अबराम येशु कर्मा अश्टा दसक बल दे अश्टा दसक तो अश्टा दसक बल शोला मिल करके कर्मा करते ना क्या सोला मिल करके है ना और बताएंगे सोला और दो अच्छा हो जाएंगे सोला होते रित्विज और पति पत्री मिलागर कितना होगे दो अच्छा होगे ये अच्छा में आश्री तो होता है जग्यां ये अच्छा में आश्री तो जग्यां है सास्तर में कहा गया ऐसा है है कि ने अबराम येशु कर्मा ये आठ्रों में आश्रित जो कर्मा है ये निक्रिष्ट कर्मा हुआ ना क्या केवल कर्मा करता है उपासना नहीं करता है उपासना जोकता कर्मा वो सरिष्ट है और उपासना से रहित कर्मा निक्रिष्ट हो गया है उसकी निंदा हो रहे केवल कर्मा की निंदा हो रही है, आगे देखो, और देखो, बड़े खूस होते हैं है कर्म कांडिलो, क्यों खूस होते हैं देखो, यही मोक्ष का साधन है ना, यही श्रया है, श्रया मतलब क्या है, मोक्ष का साधन, वह गया, यह जो कर्मा हम कर रहे हैं, यही मोक्ष देने वाला है, है कि नहीं ऐसा मान करके यह मूढ़ा अभिनंदन ती वो बड़े खुस होते हैं जो मौक्चो का साधन नहीं है रोक्चो को उसको जिए मौक्चो का साधन मानेंगे उसको बीबे की कहा जाएगा कि मूढ़ कहा जाएगा क्या का जाएगा मूड का जाएगा मूड कही का जाएगा यह मिमान सग लोग है अपा मसो माम अम्रिता हमा सोम्राज पान कर देंगे तो अम्रित हो जाएगे हो जाएगे अम्रित अम्रित नहीं हो सकते हो लोग बासन में यह यहां पर कह रहे है तो क्यों आपको इसको गाली द थे तो फिर करेंगे, करम करेंगे तो सरघ जाएंगे, सरघ से लोटेंगे. क्यों च्रक प्राकत करेंगे फिर्प्रिष्टी हो जाएगा फिर मेघ हो जाएगा प्रिर उन्न हो जाएगा अन्न को फिर ऊन्न हो जाएगा ऑपक्रि को खायगा कि मनुष्य खाएगा, घार में रोटी बनता है, वो रोटी का अंदर जीब रहेगा ना, अरे घार में रोटी बनता है, उसमें अंदर जीब पड़ा है, वो रोटी को कौन खाएगा गरांटी है, बोलो, बोलो, घार में रोटी बनाते हो, अब सोज रहे हैं कि पत्नी सोज रह हमारे पतिदेव खाएंगे सोच करके वो बना रही है कौन उनकी धर्वाम पत्नी बना रही है पापा जी यह की ने पत्नी सोच करके बना रही है कौन खाएंगे करके तो जो पतिदेव खाएंगे करके बना रही है गरंटी है वो खाएंगे बना रहे हो बंदर आकर ले जाएगा उसको अब बंदर के सरीर में चला जाएगा पर बंदर बन जाएगा है कि ने गारंटी है बहुत कठी ने हो कभी पूर्य कर्मा किया हो तो उसको क्यों पूरुस खाएगा पूरुस के सरीर में जाएगा ते पर उसकी पत्नी में जाएगा तब जाएगर के संतान हो गया कठिन काम है कि नहीं बोलो बहुत कठिन काम है क्यों इसलिए जो है बहुत कठिन है जब तक यह आत्मा ज्यान नहीं है तब तक तो संसार को प्राप्त करता ही करता है यह कह रहे है फिर जरा मृत्युम ने संसार को फिर प्राप्त करेंगे मुक्षा नहीं हो सकता है चलो बाशा देखो ही मतला है क्योंकि यस्माद एते जग्या रूपा अद्रा मतला अस्थिर अस्थिर नहीं है यह जग्या रूपा जग्या स्य रूपा ने जग्या रूपा ऐसा कहा मतला जग्या के सो रूप जग्या रूपा जग्या निर्वर्त का हा जग्या को संपादान करने वाले कितने होते हैं अटरा होते हैं अश्टादस अश्टादस संख्या का हा सोड़स रित्विज पुष्टक देखो सोड़स रित्विज कितने रित्विज होते हैं होता अधर्यु भर्ह्म है उद्गात्रा प्रति प्रस्तात्री ब्राम्हन शसी आगिग्र प्रस्तता प्रति हर्ता शुप्रमन्य मेत्रा वरुण अच्छा भाग, ग्रावस्तुत, नेश्टा, उन्नेता ऐसा मिला करके 16 होते हैं 16 होगे और पति-पतनी मिला करके कितने होगे 18 क्या कह रहे हो 18 ये ती अश्टा दसा ये 18 होते एतद आश्रयम कर्मोक्तम इसमें आश्रित होता है कर्म ऐसा कथितम सात्रन सात्र में कहा गया है कि मिलते हैं कहीं कहीं ढूंडने पर मिलते हैं मिलते हैं कहां आश्कल लोग नियम से करते हैं बेग सब जो आश्कल जो है ऐसे ही है येश्टा दसाश्व कहीं कहीं बचे हैं अभी भी येश्टा दसाश्व ये अटरह होगे न इसमें अटरह में आश्रित कौन होता है कर्म लेकिन कहीं कर्म कर्म कर रहा है उपासना नहीं कर रहा है है किने इले अभर निक्रिष्ट हो गया के वलम ज्याना भरजितम कर्म ज्यान कारत उपासना अटह तेसाम अभर कर्म आश्र जानाम अश्टा दसानाम कर्म का आश्रे कर्म ये कर्म कर्म हो गया है कर्म का आश्रे कर्म हो जाएगा है कि नहें इले का प्लवते नश्ट हो जाता है सहा फले ना वो फ्ल के साथ नश्ट हो जाएगा कर्म तत साध्यम कर्म उससे साध्य कर्म होता है ना आश्र जब नहीं रहेगा तो आश्री तो कांस रहेगा कुंड बिनासादिवत शिरत अध्यादिनाम तस्थानाम नाश है देखो दही है दही दही है ना दही रखे हो दूद रखे हो काँ पर कुंड कुंड मतलो मिट्टी का मिट्टी का पात्र रखे हो उसको कुंड कहेंगे और फूट गया तो उसमें दूद रहेगा दही रहेगी बहुलो नहीं रह सकती ना अब हो जाएगा एक नहीं इसी पगार जे जो है अरे भी क्या बात है अभी समस्या ना बताओ सारा संसारी समस्या में जोज रहा है है कि नहीं और और समस्या क्यों है और सबको आज कल समस्या बताओ है यह संसार का दूसरा नाम क्या है समस्या है है क्यों है कोई बचय को बचे होते हैं समस्या ना बतावे केवल ब्रह्मा की चर्चा करे विषास्त्र की चर्चा करे कोई कोई है क्यों हो भाई सही है ना क्या बोलते हो आप लो क्यों राज हो सही है आप अब जो करना चे आज मैं चांदोगे बोल रहाता हैं चांदोगे सादक को जो करना चे वो नहीं करते हैं जो करना निदनम स्रेया परधर्म धर्मा का शुरुप बदलता रहता है अभी आपके लिए जो धर्मा आगे वो धर्मा आपका नहीं रहेगा बदल जाएगा क्या कहते हो धर्मा हमेशा सब करे समान नहीं होता है बदल जाता है क्या अधिकारी के बेट से हैं इसलिए साधक को उस समय जो करना चाहिए उनका धर्मा होगा चित्त सुद्ध नहीं है तो क्या करना चाहिए करम करो निश्काम बाव से करम करो साधू की सेवा करो आचरी जी की सेवा करो करते हैं लोग बलो कहा करते हैं सब लो अरे सब लो जितने बदान सुट रहे कहा करते हैं सेवा का नाम सुनती भाग जाते हैं लोग सेवा का नाम सुनते ही भाग जाते हैं बोलो सब्जी आमनिया करो तो नहीं भाग जाएंगे सब भोजन के समय तो आजाएंगे सब हम खूद भोजन पाएंगे फिर भी सब्जी आमनिया करो बोले तो नहीं करेंगे असूने के बैदानत सुनेगे बेदान्त तो कल्यान हो जाएगा बलो क्यों भई सुन्दरेन आप लग भई बेदान्त सुनेगे लेकिन स्यवा का नाम सुनते ही भाग जाएगो कैसे होगा कल्यान बलो हो जाएगा हो जाएगा मापुरुष की आग्यां का पालन करना सबसे बड़ा धर्मा है महापूरुस के आज्या का पालन करना सबसे बड़ा धर्मा है उसको नहीं करेंगे और बैदान्त सुनेंगे तो कैसे हो गश्यण इसके परते एक देशी क्या बुलते हैं इसको हाथ दो कर आजitter एक देशी बेदान्त सुनते समय और मुह में अंगली लगा रहे हो तो हाँ ये कह रहा है तो एक दिशी हो गया न ये क्या हो गया एक दिशी मतलो क्या हमको जो आच्छा लएगा वो करेंगे जो आच्छा ने लएगा वो नहीं करेंगे इसका नाम क्या होता है एक दिशी बेदान तो हमको आच्छा लग रहा है, सुनेंगे है कि नहीं, लेकिन आचर्य की आग्यां का पालन करना कोई जुरूर नहीं है हम नहीं करेंगे, हमारी इच्छा नहीं है इसका नाम क्या है? इसको बोलते हैं एक देशी सजमाय कि नहीं? समस्या है, चलो आगे देखो, हो गया ना? इसलिए जो शोला जो है पति-पत्नी हमें सा रहेंगे वो भी द्रड़ा नहीं है तो उससे होने वाला कर्म भी कहां से द्रड़ा होगा? वो भी बिनासी हो जाएगा सभ़ मैं कि नहीं? यह हो गया, चलो यता एवा मेतत कर्मा श्रया, श्रया कारणाम देखो, यह जो कर्मा है मोक्ष का साधन है ऐसा मानते हैं बड़े प्रसन्ना हो रहें यह अभिनांदन्ती मला अभिहरिश्यन्ती ओ ओ बिवेकियो बिवेकियो नहीं है यह लोग उसको मूड का जाएगा मुडा अतस्ते जराम चा मृत्यूंचा जरामृत्यूंचा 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 ज अगे अपक्षियते बिनास्यते ये छे भापिकर है तो जरा मृत्यों दो कहें दिया बागी सब लेगा जरा मृत्यों किंचित कालम सर्गे श्थित्वा कर्म करेंगे सर्ग तो जाएगा लेकिन सर्ग में पुन्य के अनुसार रहेगा पुनरेवा पी जन्ती भूयो पी गच्चन्ती फिर जन्म लेगा कहां जाएगा उपता ने भगवान जाने वो कर्म के अनुसार उनको सरीटिक प्राप्ति होगे अच्छा जी अगला स्लोग देखलो आड नंबर स्लोग देखलो पीमचा ठीक है वो जग्यों रूपा बोल दे ना वहीं दिया होगा ठीक है यह की फोल जग्यों रूपा रूप्यते निरूप्यते यद आसरतया जग्यां आस करके जग्यों का संपादन होता है उसको क्या बल देया जग्यों रूपा कितना जग्यों रूपा है ओठरा 16 है रित्विज पती पत्नी मिला घर के अठर हो गए अठर हो के लिए जग्यों रूपा मलब जग्यों का संपाधन अठर हो गए न यह लिए अठर को क्या बल दे जग्यों रूपा हो गया चलो आगे देख और निंदा कर रहे हैं किसके करma की इसका मतलए यह नहीं कि करma कोई भी बीन करे ऐसा नहीं हो पत्पर है यह तात्रने ठीक है जीवान बर जो करma करता है ठीक है अठरवा यह समझ रहे है कि करma ही मुक्ष का सादन है तो उसकी देखीना हो रहे है और संसार में कोई भी करma करें ऐसा नहीं यहां पर निंदा का तात्पर्य निंदा में नहीं निंदा निंदयम निंदितम अपितु विदियम स्थुतुम विदियम यहां पर क्या है ज्ञान का साधन वेदांतय का विचार विचार में प्रभूर्द कराने के लिए कर्म के निंदा हो रहे हैं में कर्म के निंदा का तात्पर ये कर्म में नहीं विचार जो ज्यान का साधान में उसमें प्रवर्वद कराने है वो इसकी स्थुति हो रही है किसकी ज्यान के साधान की चलो कीम चवर भी अविद्याया मंतरे बरतमानाः जंगन्यमाना परियंति मूरा अंदे नेवनियमाना जतन्धा देखो भास्य में जो कीम्च न ओर भी और भी कर्म करने वाले की निंदा हो रही है सुती निंदा करती है ठीक है किसकी निंदा हो रही है कर्म करने वाले की कर्म कांडियों की ठीक है दो कैसे है अविद्यायाम अंदरे बर्तमाना मैं अविद्या की अंदर विद्यमान है मतलब क्या अभिद्या के कारण कर्मा होता है अभिद्या का कार्य होगे कर्मा अभिद्या के अंदर मतलब क्या अभिद्या का अंदर को नहते कर्मा है कर्मा अभिद्या के बिना तो होगा नहीं मैं जाग करूँगा बड़े बड़े जाग करूँगा और अभी तक कोई किया नहीं है बढ़ी हाँ जो है हमको कर्म करेंगे पुन्य कमाएंगे सर्ग जाएंगे ऐसे मान रहा ना ये तो अभिध्या है अभिध्या सी हो रहा है अभिध्या कार्या कार्या होगा कर्म है कि नहीं वीवेक नहीं उनको वीवेक नहीं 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 मोक्च का साधन क्या है उनको भीवे की नहीं है कौन संसार का साधन है कौन मोक्च का साधन उनको भीवे की नहीं है अभिद्यायामंतर वर्त माना है कि नहीं असोयम क्या मान रहा है अपने को अभीवे की नहीं मान रहा है जैसे कोई नौसा खाया न अपने को नहीं मानता है कि मैं नो साइखा यहां हूं कर रहा हूं अच्छा कर रहा हूं ऑपने को नहीं मानता है कि मैं गलत कर्म कर रहा हूं, उनको आच्छा लगता है, क्या, उनको समझाने है नहीं समझता है बस हाथ जोड़कर साइट हो जाओ तुम ठीक है स्वयाम धीरा अपने को धीर मान रहा है मैं न धीर मान रहा हो एक कि नहीं बीवेकी मान रहा है अपने आपको ठीक है तो धीमांत धीरा का धीमांत कर देंगे मतलब उसको लोकिक ज्ञान है ना बस हम बहुत बुद्धी मान है यह तात पर है पंडितम मने माना अपने को पंडित मान रहा हो हमको सब बीवेक है क्या करना चे क्या ने करना है हम सब को बीवेक हम सब जानते हैं बोलते हैं लोग है ने पंडित लेकिन अपने को पंडा बतलब बीवेक नित्या नित्य पस्तु का विवेक वो विवेक जिसको हुआ उसको कहते पंडित विवेक हुआ ने लेकिन अपने को क्या मान रहा है विवेक हुआ है मान रहा है विवेक ही मान रहा है विद्वान मान रहा है सज में कि ने तो उनका क्या होगा देखो जंगन्यमाना परियंति मूढा तो निरंतर जंगन्यमान मतलब क्या बार बार उनको दुख तो मिलेगा ही मिलेगा क्या मलब बार बार अनर्था की प्राप्ति तो होगी होगी बार बार शरीर तो मिलेगा ही मिलेगा चक्र में उनको घुमना ही पड़े अले परियन्ति बोल दिया संसार रुपी चक्र में तो घुमता ही रह गा येली परियन्ति को मुपमे गा हो बीवेकी का बीवेकी वी मुधा हो इसमें दिश्टाँ दे दिया देखो जथा अंधे ना इवनियमाना अंधा हा दे से कोई अंधा है दे से कोई अंधा है सच मेरा ओ अच्छे मारक पर जाना चाहता है अच्छे मारक पर जाना चाहता है अपने गंतवस तल पर पहुँचना चाहता है तो किस से पुछना चाहिए अंधे से पूछना चाहिए कि चक्षु वाले से पूछना चाहिए लगे पूछा किस से अंधे से पूछा तो अंधा तो अपने मार्क पर नहीं जा सकता है उसका जो आसर लेगा ओभी नहीं जा पएगा यह कि यह दोनो जो गिरेंगे गड़े में उनके गुरु तो गिरा है ऐसे गुरु का जो आसर लेगा ओभी गिरेगा यह कर्म का जो उपदिश करने वाले है गुरु ओभी गिरा है ओभी संसार में गिरा है उसका जो आसर लेगा जो चला उनका ओभी गिरेगा संसार में कि मुक्त हो जाएगा वो मुकत होगा इसको कहते है अंधा परमपरा क्या कहते है आजकल अंधा परमपरा खुब चल रहे यहाँ बड़ी संका होती है संका यह होती है कि हम कैसे पहचानेंगे यह तो दिश्टान दे दिया अंधा कौन चक्छु बाला है और कौन चक्छो वाला नहीं हम कैसे जानेंगे वो कैसे पहचानेगा आरे बोलते हैं कि जो है पाने प्यों चानकर और गुरु बनाओ जानकर तो कैसे जानोगे क्यों भै पाने पियो चान कर क्या हाथ उठा या पी लिया क्या कहता चाहते है पाने पियो चान कर बोलते है पाने पियो चान कर और गुरु कर जान कर दोनों सही है दोनों सही है क्या बोलते हो पाने भी ठीक नहीं है क्या पानी छान कर पियो ब्यमार नहीं पड़ोगा ऐसे कोई गरंटी थोड़ी हो निश्चित नहीं है अरे बहुत लोग ऐसे कैसे पी लेते हैं कुछ नहीं होता है हो आते बता हो कासी का जो गंगाजी का जल है कासी में गंगाजी का जल है अब लोग जाते हो, कासी जाते हैं, काला-काला पानी दिखता है, नाला का पानी भी उसमें गिर रहा जाता है, तो दक्टों लोग भी शुन रहे हैं, उसको पीने से पेट खराब होगा कि पेट खराब नहीं होगा, बलो दक्टर जी, दक्टर लोग सुन रहे हैं, बैस होई हैं एक आप जेखो वहाई पर ऑननाप चलाता है ओल पीते रहते कुछ नहीं होता है हे Cupह अप्वान नीकर सकते हूं कुछ नहीं होता है मैं इसे ऊठाया हो क्या अ है अ क्या है क्या सो थिस्ट्रामन ने आप क्या ब़ूज़ नवालगा नहीं है स्रद्दा की बात है क्या है स्रद्दा की बात है स्रद्दा की बात है महाराज स्रीजी का अब दिश्टान ले लो महाराज स्रीजी की बात वो अंतीम तो गंगासन कभी नहीं छोड़ा उसने एक बाद डॉक्टर बोल दिया, महराज इतना बुकार हो और आप स्रान करेंगे, तुम कुछ नहीं जानते हो, तो महराज उसको डाट दिया, तो जानते नहीं गंगा जी क्या है, जानते नहीं तो, इससे बड़े कोई दबाई नहीं है, क्या बोल दे दे, इससे बड़े कोई दबाई नहीं है गं प्रतिरोज सक्ति के बाद नहीं है, सरद्धा के बाद भी होती है, क्या, कैसे हमें, और भृद्धावस्ति के बाद कहे रहा हूं मैं, तो उसमें कहां संद्ध प्रतिरोज सक्ति होती है, फिर भी चलो, सरद्धा है, हैं, तो समय की नहीं, इसी प्रगार से जो भाई, देखो, तो गूरु को जान करके कैसे बनाओगा गूरु, कैसे पचान होगे, भगवान नहीं पचान होगे, भगवान के सरन में रहो, भई ही उपाय है, कोन अंधा है कोन अंधा नहीं है तो कैसे पतले है, क्या, अरे निंद्य के बड़ा दोस होता है, वही ते कह रहा है, ऐसे पहचान नहीं पहचान पहुगे, बहुगान के शर्ण में रहो, वह यह आप को चक्षु वाले गुरु दिखाए, और कोई उपाय नहीं, चलो, अच्छा, यह कहना है कि यहां पर निंदा हो रहे है, जो लोग करम को यह मोक्षा का साधन मान रहे हैं, है कि नहीं, आप भी उस में आश्रिद होकर कि कर्म करेंगे तो उलोग जैसे मुक्ता नहीं है याँ है फ्राय चलो ठीक है भास देख भू अविध्याया मंत्रय मद्धे वरतमाना अविवेक प्राया अविवेक है भी बिवेक है इना बहार का बिवेक तो है लेकिन साधन में क्या करना चाहिए विवेक उनको नहीं है सयम बया मेव धिरा अर धीमान आमको अपने को विवेकी मान रहे है अर पंडिता बिदिता बिदिता क्या है बिदिता बहित अब्यश्च जो जानना था वो जान लिया जो जानने जोग्य हो जान लिया जिसके द्वारा उसको वो ते पंडित कहते न क्या करतब्य है क्या करतब्य नहीं है ऐसा ज्यान जिसको हुआ उसको गोलेंगे पंडित है है कि नहीं ऐसा मान रहे है अपने को हम सब जान ले किससे मुक्ष होगा सब जान ले और किस से मुख्षन होगा, उसको भी अम जान लित ऐसा आत्मानम संभावयनत ऐसा मानते हुए तेच जंगन्यमाना मतलब जरा रोगादी अनेक अनर्त बराते ही यह जरा रोगादी सब अनर्त तो है, शरिर में और का है जरा रोगादी तो हुनाँ ही होना है सब अनर्थ का समुदा है ये एक नहीं उससे हन्यमाना आ चाहिए ना आ है हन्यमाना आ है कि नहीं क्या हुआ ना है कि नहीं हन्यमाना ना है ना हन्यमाना भृषम पिड्यमाना भृषम मनले कि अब बार बार अत्य दिख बार बार पिडित होते हुए एक ने जरा रोगादी से पिडित होते हैं शरीर धान करो तो जरा रोगादी तो होगा यह होगा जरा रोगादी तो होगा तो परियांती मला भाम भिभ्रमांती मूडा बार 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 इस चक्र में घुमते रहते हैं जर्मसे मृत्यु जराम्र्ज तक्र में पड़ते हैं दर क्यों भई दर्षणा भर्जितत्वाट दिस्तांत क्या दिया अंधे ने व निया मीना जतांदाव। दर्शना बरजित अत्वात ज्ञान तो ही नहीं उनमें उन्देना एव और चक्छु उसके कामें नहीं है एकिन उसके द्वारा नियमाना मतलब गया है पदर्श्य माना मारेगा उनको मार्ग बता दिया मार्ग बता दिया ठीक है जथा लोके जैसे बेभार में अंधा अभी अभी अक्छी रहिता अंधा में कोन होता है जिसके पास देखने का साधन चक्छु नहीं है उसको ख़ए अंधा ठीक है गर्थक कांटदादो पतंती तदवत ये द्रिष्टांद हो गया है किने अंधा के द्वारा दिखा गया मार्ग के मार्ग से जाएंगे तो कहां गिरो होगे इसी में गिरोगे किने गड़े में गिरोगे काटा आदे काटे आदे में गिरोगे है किने इसी प्रगार दिख के पास चक्छु नहीं है चक्छु मतलब क्या नहीं है ज्यान नहीं है है किने क्या नित्य है क्या अनित्य है नित्य प्राप्ति का साधन क्या है है किने संसार की प्राप्ति का साधन क्या है है किने संसार की प्राप्ति का साधन को जोदी मुक्षा की प्राप्ति का साधन मानोगे तो उसको क्या का जाएगा अंधा निका जाएगा और उसे के उपर आप आशित होकर चलोगे तो आप गंतवेस्थाल पर पहुचोगे गंतवेस्थाल आपका क्या है? मोक्षा यद्गात्वाना निवर्तनते तद्धामा परममम वो जो आपका परमधान है आपका स्वरूप नित्यसुखः और नित्यसुखः को प्राप नहीं कर सकते हैं संसार उपे दुखः को प्राप करोगे मोक्षः को प्राप नहीं कर सकते हैं यह होई प्राय है, सहाज मैंगे नहीं है यह होई प्राय हैं कि संसार में कोई कर्मा ना करे कर्मा को ही जो मोक्षा मानता है वो इसी निंदा हो रहे है लेकिन आम चित्ता को सुध करने कर्म करें ज्यानिना कर्म कर्वनते संगम तेक्त्वा आत्म सुध्य ज्यानि में बिवेकी बिवेकी लोग भी क्या करते हैं कर्म करते हैं किसके लिए है अंतकन के शुद्धी के लिए तब तो कोई बिरोत नहीं है सात्र कहता है तमेतम आत्मानम बेदान बाचनेना बिविदी संती जग्येना दानेना तपसा ना सकेना ब्रह्म सुत्र में आगया कि सर्वा पेक्ष्याच जग्यादे सुतिरस्वत जैसे घोडे का बिनियोग हाल जूतने में होता है कि रात में होता है रात में होता है ना इसी वेकर कर्म का बिनियोग मुक्षमें नहीं हो सकता है तेकिन ज्यान के साधन में चित्तों को सुद्ध करने के लिए हो सकता है किसका बनी यो कर्म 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 कर् जैसा भाव से करना चाहिए ऐसा करो गता होगा ओम सांदेशा ओम पूरा मदाह एक पंगती थे क्या चलो कल करें ओम पूरा मदाह पूरा मिदम पूरा पूरा मुदाच्यते पूरा श्या पूरमा